हालो अवरीवन वेल्कम टो प्रेंस एक्सेशन चैनल फिर्ट्स आज जम लोगें आपर सॉल्व करेंगे क्लास 10 आरे सगरवाल के बुक से गाइस निव एडिशन से एक्सराइज 3E का कोशन नमबर 3 & 4 प्रीविएस कोशन सॉल्व कर लिए न नहीं किया है तो इस वीडियो के इस मिल जाएगी linear equation in two variables class 10 उसमें सारे solution chapter C के आपको सब एक साइस के available है सो आएए कोशन नमबर 3 solve कर लेते हैं कोशन नमबर 3 क्या कहता है A lady has only 25 पैसा and 50 पैसा coins in her parts Right? If she has 50 coins in all totaling rupees 95.50 Then how many coins of each kind does she have? Right? So, अब इसका meaning अच्छे समाझ लीजे गाइस इसने बुलाए कि एक lady के पास 25 पैसे और 50 पैसे के कुछ coins है उसके पर्स में Right? अब उससे अगे उसने कहा है कि if she has 50 coins अगर हमने माना means second equation दी है उसने आपको सबसे पहले बताया 25 पैसे और 50 पैसे के coins है Then उसने आपको बताया कि total coins कितने है 50 coins है और 50 coins का जब हम rupees का total करते है तो वो 19.50 रुपीस बनते है Right? So, how many coins of each does she have? Means जो आपके 50 पैसा 25 पैसा है इनके कितने कितने coins उसके पर्स में है यह आपसे पूचा है तो let's suppose, assume कर लिजे Let 25 पैसा coins 25 पैसे के coins कितने है? X माल लिजे Right? And 50 पैसा, yes guys पैसे में है, rupees नहीं आएगा 50 पैसा coins equals to आपने माल लिया Y है Right? So, अब उसने मताया, if she has 50 coins Means total coins कितने है? 50 है तो एक equation तो यही बन जाती है कि X और Y Means 25 पैसा और 50 पैसा दोनों के जो coins मिला के वो sum कितना है? 50 है It means X plus Y इन दोनों का sum कितना आता है? 50 है Means 25 पैसा और 50 पैसा यह नहीं मालूम कितने कितने है But इन दोनों के coins जो है total वो कितने है? आपके 50 है Coins in all totaling rupees 19.50 rupees Means 19 rupees and 50 पैसा So guys यहाँ पर आपको एक second equation के लिए आपको बताया है कि जो 25 पैसे के coins है and 15 पैसे के coins है उन दोने का जो हम sum करते है तो total rupees कितना बन जाता है? 19.50 बन जाता है तो 25 पैसे के कितने coins है? X coins है आपके Right? And जो 50 पैसे के coins है वो कितने है? आपके Y है तो इन दोनों का जब sum करते है तो कितने rupees बन जाते है? 19.50 अब बहुत सारे स्ट्रेंट क्या करता है? यहाँ पर 50 coins से multiply कर देते है बट यह इससे पहले आप धियान रखना यहाँ पर 50 coins का कोई दोल ही नहीं है इसलिए 50 coins से multiply मत करना वो सिर्फ यहाँ पर आएगा कि X और Y दोनों के coins टोटल कितने है? 50 है तो यहाँ पर आपका 50 आएगा बट यहाँ पर डिलेटल आपको बताया है कि 25 पैसे के जो coins है और 50 पैसे के जो coins है उनका total amount कितना है? 19.50 है एक example से समझ लेते है माल लेते हैं 25 पैसे के 4 coins है और 50 पैसे के आपके पास कितने coins है? 6 coins है और जो total amount है वो कितना है? आपका rupees 4 है तो यह किसमें है? पैसे में है आपको आईज तो आपसे बोला है कि 25 पैसे के 4 coins और 50 पैसे के कितने 6 coins है और जो total amount है वो कितना बन रहा है आपका 4 rupees बन रहा है इन दोनों पैसो के coins को मिला कर अब देखे 25 पैसे के कितने coins है 4 coins है तो हम देखते है 25 पैसा into 4 सबसे पहले यह कितना हो गया आपका 100 पैसा हो गया यह कितना हो गया 300 पैसा हो गया आपका equals to rupees 4 अब हमें मालूम है 1 rupees किसके equal होता है 100 पैसे के equal होता है तो 100 पैसे के that means यह किसके equal हो जाएगा rupees 1 यह किसके equal हो जाएगा rupees 3 and यह किसके equal हो rupees 4 के so rupees 4 equals to rupees 4 यही आगे ना आपका कहीं यहापे coins total की multiplication हुई है no आपको totally बताया है कि 25 पैसे के 4 coins है अपने आप example लेके भी अपने हाथ में भी देख लीजिए कि 25 पैसे के 4 coins है 50 पैसे के 6 coins है जब total करते है तो कितने rupees बैठते हैं हमारे 4 बैठते हैं so यह normally यह example से भी आप लोग समा सकते है see हमें ही यहापर बताया है कि 25 पैसे x coin से 50 पैसे के y coin से जो total amount बनता है वो कितना है 19.50 बनता है right so अब हम कैसे solve करेंगे सबसे पहले पैसे को rupees में convert करना होगा क्यों ठीक है क्योंकि दोनों साइड या तो rupees में होगा value या फिर पैसे में होगा so 1 rupees equals to कितना होता है 100 पैसा होता है right now अब हम यहापर देखते है guys या तो आप इसको भी पैसे में convert कर सकते हो क्योंकि पूल ट्रम आपके किसकी है पैसे में है तो 25 पैसा and 50 पैसा इसको 100 से multiply कर दीजे तो value आजाएगी 1950 ठीक है otherwise इनको पैसे में convert कर दीजे तो भी आपकी वो ही value आएगी कोई fuck नहीं पड़ेगा तो आईए आपके according हम लोग यहाँ पर 1 rupees equals to 100 पैसा and 1 पैसा equals to क्या हो गया 1 upon 100 rupees right 1 पैसे में कितने 100 rupees हो गए 1 upon 100 now 25 पैसे में कितने rupees हो जाएंगे 1 upon 100 25 upon 100 rupees and 50 पैसे में कितने rupees हो जाएंगे 50 upon 100 rupees ठीक है तो first trick थी जो directly हमने की थी कि इसको आप पैसे में convert कर देंगे तो यहाँ पर 1 9 5 0 पैसा आ जाएगा clear लेकिन अब हम क्या करना है second method उससे भी आप solve कर सकते हैं तो यहाँ पर 25 पैसे को हमने क्या लिख लिया 25 upon 100 rupees में हो जाएगा x plus rupees 50 upon 100 into y equals to rupees 1 9.50 100 दोनों में LCM हो जाएगा तो 25 x plus 50 y equals to 1 9.50 into 100 तो guys finally यहाँ पर भी आपने देख ही लिया कि value कि आई है वाप 25 x plus 50 y equals to 1 950 we know very well कि सब किसमें है rupees में हैं तो rupees दोनों साइट से आपका cancel हो गया same यहाँ पर अगर आप इसे 100 से directly 1 rupees 20 equals to 100 पैसा में convert कर लेते तो आपका पैसा सबसे cancel हो जाता ठीक है clear है so finally तब भी आपकी equation 25 x plus 50 y equals to 1 950 ही आती so मैंने आपको दोनों मेथड समझा दियें guys दोनों मेथड में से कोई भी आप clear कर सकते है बिल्कुल भी आपको attention नहीं लेनी है and कोई भी रर्टाफिकेशन नहीं करना है and हम इसको short भी कर सकते है 25, ले लिजे x plus 2y equals to 1 950 so x plus 2y equals to 1 950 upon 25 अब हम देखते हैं 25, 6, 150 and 25, 7, कितना होता है आपका 175 होता है ठीके तो 7 अपलाई हो गया आप यहां कहलाता है 20 and यह क्या होगा 200 and 25, 8's are कितना होता है 200 so x plus 2y equals to कितना आगे guys आपका 78 इसे आप equation second माल लीजे क्योंकि आपने यह short कर दी right now equation 1 क्या थी x plus y equals to 50 equation 2 क्या है x plus 2y equals to 78 अब हम इनको solve करना है हम देखने x की coefficient value same है आपकी और sign भी same है जब sign same होता है तो हम equation को subtract कर देते हैं so subtracting equation 1 and 2 subtracting equation 1 and 2 जब हम subtract करेंगे तो sign 3 हो जाएंगे now y minus 2y that means minus y and 78 में से 50 minus करेंगे तो 8 में से आपका यहां से 78 में से 50 minus 78 में से 50 minus कर रहे हैं तो 8 और 2 right तो यहां से minus कितना आगे guys 28 आगे ठीके तो minus से minus cancel so y की value कितनी आगे आपकी 28 आगे now x की value point out कर लेते हैं इन दोनों में से किसी भी equation में रख देते हैं put the value of y in equation 1 right now x plus y equals to 50 so x plus 28 equals to 50 so x equals to 50 minus 28 that means 22 so x की value कितनी आगे आपके 22 आगे it means 25 पैसे के coins कितने हैं आपके 25 पैसे के coins कितने हैं आप लोगों के guys और आप multiply करके भी देख सकते हैं 22 को guys equation से अगर आपको कभी भी confused होना 25 की कितने coins से आपके 22 है and 50 की कितने coins से आपके 28 है तो इनको जब आप multiply करेंगे तो आपका answer finally 19 रुपीज 50 पैसा ही आएगा अपने questions में अपने calculator में आपने notebook में इसको multiply करके add करके देख लीजेगा ओके इस सरीके से आपका question number 3 solve हो जाता है अगर आपको समझ आगे जल्दी से video like कीजे and comment कीजेए समझ आगया बस एक main concept है इस equation में छोट असा concept है वो आपको समझ लेना है दोनों ही method में आपको बताया है अगर आपने वोच्छे समझ लिया तो कभी question a mistake नहीं होगी okay so now next question question number 4 solve कर लेते हैं now friends question number 4 आप लोगको दिया हुआ है the sum of two numbers is 137 and their difference is 43 so find the numbers आपको directly बोला है कि दो numbers है जिनका sum कितना है 137 है and difference क्या है 43 है so let's suppose one number is x and second number is y right so यहाँ पर directly हम लोगको बोला है sum of two numbers that means x plus y equals to 137 and difference is 43 that means x minus y equals to 43 see so solve करना है directly simple आपकी दो equation बन गई अब हम देखते हैं कि जो y है इनकी coefficient value equal है and इसके sign क्या है अब positive है तो directly add कर दीजे adding equation 1 and 2 subtract भी कर सकते हैं no problem sign चेंदे जाएंगे guys so जो हम add करते हैं directly यह cut and 2x equals to 7 or 3 10 and यहाँ पर carry 1 and 4 4 कितना हो जाएगा 8 and 1 तो x equals to 180 upon 2 तो 2 9s are 80 right so x की value कितनी आ गई आपकी 90 आ गई y की value find out कर लीजे so simple y की value किसी make equation में put कर दीजे put the value of x sorry x की value आई थी तो x की value put कर दीजे in equation 1 so x plus y equals to 137 and x की value कितनी आई थी guys 90 आई थी plus y equals to 137 है नो so easy now आगे solve करते है y equals to 137 minus 90 so यहाँ पर जो हम solve करेंगे so 7 and 13 में से 9 minus होगा तो 4 so y equals to 47 and x equals to 90 so these are two numbers you have to find out the value of these numbers right guys so है ना so easy कितना easy सब question है and इतनी जल्दी आप लोगको नहीं question solve कर लिया and अभी तक भी अगर आपने video लाइक नहीं किया और जल्दी जासे लाइक कीजे and subscribe कीजे चैनल को और comment करके जरूर बताइए कि है समझ आ गया है okay so मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर आपको प्लेलिस मिल जाएगी linear equation in two variables class and guys इस प्लेलिस में सभी solutions अविलेबल है and community चैनल पर daily questions के answer करना मद बुलिएगा okay so bye-bye take care